Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, Kavita Ki Bunai में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। तो फ्रेंड्स, मैं आज आप लोगों को ये प्यारा सा sweater design बनाकर दिखाऊंगी। तो ये स्वेटर का डिज़ाइन आप लोग लेडीज़ के लिए, बच्चों के लिए, जेंट्स के लिए कहीं पर भी अप्लाई कर सकते हैं। तो ये स्वेटर का डिज़ाइन बनेगा हमारा दस फंदों के मल्टीपल में। तो आप लोगों ने दस फंदे, दस फंदे, दस फंदे लगाने हैं। जितनी आपको ज़रूरत हो उतने फंदे लगाकर आपने चार फंदा एक्स्ट्रा ज़रूर रखना है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं डिज़ाइन की। हमारी पहली सिलाई है सीधी साइड से। तो पहला फंदा उतारा, धागा पीछे किया। अब ये देखिए शुरू के ये जो पहला फंदा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा आपने उतारना बनाना आपकी इच्छा है। पहला फंदे की हमने बुनाई करी, फिर धागा पीछे करेंगे, दो फंदे का एक करेंगे, दो फंदे का एक किया, धागा अपनी तरफ, एक फंदे पर हम जाली के साथ बनाएंगे, फिर धागा अपनी तरफ, इस वाले फंदे को सीधा करके दो फंदों का जाली के साथ एक करेंगे, ठीक है। ये हो गए हमारे पांच फंदे। धागा अपनी तरफ, एक, दो, तीन, चार, पांच फंदे उल्टे। अब यही फंदे हमें पूरी सिलाई पर रिपीट करनी है, ठीक है। धागा पीछे करेंगे, फिर से दो फंदे का एक किया, धागा अपनी तरफ, एक फंदे में जाली बनाया, फिर से धागा अपनी तरफ, एक फंदा को सीधा करके इस तरह से जाली के साथ दो फंदों का एक करेंगे, ठीक है। फिर से धागा अपनी तरफ, पांच फंदा उल्टा, एक, दो, तीन, चार, पांच फंदा उल्टा, फिर से धागा पीछे, दो फंदे का एक करेंगे, धागा अपनी तरफ, एक फंदे में जाली बनाएंगे, फिर से धागा अपनी तरफ, फंदा को सीधा करके फिर दो फंदे का जाली के साथ एक करेंगे, फिर से धागा अपनी तरफ, एक, दो, तीन, यहाँ पर हमारे पास चार फंदे, पांच फंदे उल्टे हैं, ठीक है। तो आप लोगों ने क्या करना है, दस दस फंदों के हिसाब से चार फंदे एक्स्ट्रा ज़रूर रखना है, ताकि एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टा इस तरह से यहाँ पर भी लास्ट पर भी आ जाए। तो ये हो गई डिज़ाइन की पहली सिलाई कंप्लीट। तो दूसरी सिलाई पूरे फंदे हम उल्टे उल्टे बनाकर कंप्लीट करेंगे। आपके पास जितने भी फंदे हैं पूरे फंदे उल्टे उल्टे बनाकर कंप्लीट करेंगे। डिज़ाइन की दूसरी सिलाई। तो इस तरह से पूरे फंदे उल्टे बनाएंगे।
तो ये हो गई दूसरी सिलाई उल्टे तरफ से कंप्लीट। तो चलते हैं डिज़ाइन की तीसरी सिलाई सीधी तरफ से। ये देखिए, पहला फंदा उतारा, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, ठीक है, फिर धागा पीछे। अब जो हमारे डिज़ाइन के पांच फंदे हैं ये सीधे बनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पांच फंदा सीधा। जो हमने जाली बनाया था ये फंदे हमारे पांच फंदे सीधे बनेंगे डिज़ाइन के। फिर जो पांच फंदे उल्टे बने थे वो उल्टे बनेंगे। डिज़ाइन की तीसरी सिलाई है सीधी साइड से, पांच फंदा उल्टा, पांच फंदा सीधा, तीसरी सिलाई में यही रिपीट होगा। डिज़ाइन के पांच फंदे सीधे और पांच फंदे उल्टे। एक, दो, तीन, चार, पांच फंदा उल्टा। ये देखिए डिज़ाइन के पांच फंदा सीधा। एक, दो, तीन, चार, पांच फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ। एक, दो, तीन, चार, पांच फंदा उल्टा। तो ये हुई हमारी डिज़ाइन की तीसरी सिलाई सीधी तरफ से कंप्लीट। चौथी सिलाई में पूरे फंदे उल्टे उल्टे बनाकर कंप्लीट करेंगे। डिज़ाइन की चौथी सिलाई आपके पास जितने भी फंदे हैं पूरे फंदे उल्टे उल्टे बनाकर कंप्लीट करेंगे। तो ये हमारी डिज़ाइन की चौथी सिलाई उल्टे तरफ से कंप्लीट हो गई। तो ये हमारा डिज़ाइन सिर्फ और सिर्फ चार सिलाई का डिज़ाइन है, लेकिन अब ये हमारा जगह चेंज होगा इसका, ठीक है। जो हमारा डिज़ाइन बना है यहाँ पर, अब ये डिज़ाइन हमारे जो पांच फंदे उल्टे बने हैं यहाँ पर बनेगा। बस इतनी सी हमको यहाँ पर ध्यान देना है, इतनी सी बात का। तो ये जो डिज़ाइन वाले फंदे हैं वो यहाँ बनेंगे और जो डिज़ाइन के पांच फंदे हैं वो उल्टे बनेंगे। तो चलिए फिर से डिज़ाइन की पहली सिलाई, ठीक है। हमारा डिज़ाइन सेम वही रहेगा लेकिन जगह चेंज होगा। पहला फंदा उतारा, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा। अब ये डिज़ाइन के, ये देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये जो डिज़ाइन के फंदे हैं इसको हम उल्टा बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। डिज़ाइन के पांच फंदे को उल्टा बनाया, फिर धागा पीछे। अब ये जो पांच फंदे उल्टे हैं इन पर हमने डिज़ाइन बनाना है। ये देखिए सेम वही डिज़ाइन, दो फंदे का एक करा, धागा अपनी तरफ, बीच वाले फंदे को जाली से बनाया क्योंकि हमने यहाँ दो का एक करा था, साथ में फंदा घट गया और साथ में बढ़ गया, धागा अपनी तरफ। ये देखिए धागा को सीधा करके, फंदा को सीधा करके जाली के साथ, क्योंकि यहाँ पर घट रहा है, साथ में जाली के साथ बढ़ाना भी है। तो ये पांच फंदे हमारे डिज़ाइन के हो गए। फिर धागा अपनी तरफ, ये देखिए सेम वही रिपीट, एक दो तीन चार पाँच, ये पांच जो डिज़ाइन के फंदे हैं उल्टा, एक दो तीन चार पाँच, धागा पीछे, ये जो पांच उल्टे फंदे हैं उन पर हमने डिज़ाइन बनाना है। एक बना दिया, फिर जाली के साथ बीच वाले को बना दिया, फिर धागा अपनी तरफ सीधा करके फंदा को, फिर जाली के साथ दो का एक किया, धागा अपनी तरफ, डिज़ाइन के जो पांच फंदे थे वहाँ पर उल्टे पांच बनाने हैं, फिर से धागा पीछे, दो फंदे का एक किया, धागा अपनी तरफ, जाली बनाया, इस वाले फंदे को सीधा करके जाली के साथ दो का एक करना है इस तरह से। तो ये हो गई फिर से पहली सिलाई कंप्लीट। दूसरी सिलाई पूरे फंदे उल्टे उल्टे बनाकर कंप्लीट करिए। तो सिर्फ और सिर्फ एक सिलाई में, जो पहली सिलाई में डिज़ाइन डलना है, बाकी हमारी सिंपल बुनाई होगी, कुछ भी नहीं करना। तो दूसरी सिलाई आपके पास जितने भी फंदे हैं पूरे फंदे उल्टे उल्टे बनाकर कंप्लीट करेंगे। डिज़ाइन की दूसरी सिलाई उल्टे तरफ से कंप्लीट हो गई। तो तीसरी सिलाई हमारा जो डिज़ाइन के फंदे हैं वो सीधे बनेंगे, बाकी जो पांच फंदे हैं वो उल्टे बनेंगे। ये देखिए पांच फंदे उल्टे, एक दो तीन चार पांच फंदे, एक एक्स्ट्रा फंदा है यहाँ पर, इसके साथ छह उल्टे फंदे, ठीक है। डिज़ाइन की तीसरी सिलाई, फिर धागा पीछे। अब ये जो पांच फंदे हैं डिज़ाइन के वो सीधे, डिज़ाइन की तीसरी सिलाई में बस इतना सा फ़र्क है। डिज़ाइन के पांच फंदे सीधे बनाने हैं और जो उल्टे फंदे हैं उनको सीधे साइड से उल्टे ही बनाने हैं। डिज़ाइन की तीसरी सिलाई सीधी साइड से।
पांच फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, एक दो तीन चार पांच फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे, पांच फंदे सीधे। तो ये हो गई हमारे डिज़ाइन की तीसरी सिलाई सीधी साइड से कंप्लीट। चौथी सिलाई में क्या करेंगे, पूरे फंदे उल्टे उल्टे बनाकर कंप्लीट करेंगे। यानी कि हमारा जो दो बार उल्टे तरफ से बुनाई होती है तो उल्टे तरफ से हमें कुछ नहीं करना होता है, खाली उल्टे उल्टे ही बुनाई करनी होती है, ठीक है। तो इस तरह से डिज़ाइन की चौथी सिलाई उल्टे तरफ से पूरे फंदे उल्टे उल्टे बनाकर कंप्लीट करेंगे। तो साथ में देखेंगे हमारा design Pattern बनकर कैसा लग रहा है। तो ये हमारी डिज़ाइन की चौथी सिलाई उल्टे तरफ से बनकर कंप्लीट हो गई। तो सिर्फ और सिर्फ चार सिलाई का डिज़ाइन, आपको यही चार सिलाई रिपीट करना है, जगह चेंज करना है, चार सिलाई रिपीट करना है, जगह चेंज करना है। ये देखिए ये हमारा डिज़ाइन कुछ इस तरह से बनकर आएगा। ये देखिए, तो सेम फिर आपको सेम वही रिपीट करना है जैसे हमने यहाँ से करा था, ठीक है। एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, फिर दो का एक करा, बीच वाले में जाली के साथ एक की बुनाई करी, फिर जाली लगाकर फंदे को सीधा करके फिर दो फंदे का एक करा, पांच फंदा उल्टा। पहली सिलाई में ही सिर्फ हमारा डिज़ाइन डलना है, दूसरी सिलाई में पूरे फंदे उल्टे, तीसरी सिलाई में जो उल्टे फंदे हैं उल्टे, डिज़ाइन के सीधे फंदे सीधे, बस चौथी सिलाई में आपको पूरे फंदे उल्टे उल्टे बनाकर कंप्लीट करनी है। तो इस तरह से ये हमारा design Pattern बनकर आएगा। तो डिज़ाइन आप लोगों को मेरी अच्छी लगती है, समझ आती है, तो प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं समझ आती है कि नहीं। तो ठीक है दोस्तों, बाय, thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।